हेलो फ्रेंट्स आज की इस वीडियो मैं आप सुभी को बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप ग्रो अप्लिकेशन में इन्वेश्मेंट कर सकते हैं यानि कि दोस्तो कोई भी अश्टोक को डिलीबरी सीगमेंट में कैसे आप बाई करेंगे बाई करने के बाद अगर आप उसको कुछ दिन रखते हैं उसके बाद फिर आप सेल करना चाहते हैं मतलग कि उस अश्टोक को बेच के आप अपने प्रोफिट को निकालना चाहते हैं तो वो आप कैसे कर सकते हैं जब दोस्तो कोई भी holding में पड़ेवे अश्टोक को sell करते हैं तो आपको tip in की ज़रूरत हो दिये ठीक है मतलब tip in generate करना पड़ता है तो वो tip in भी मैं आप सभी को lab यहाँ पे generate करके दिखाने वाला हूँ साथ ही दोस्तो fund कैसे add करेंगे complete grow application में आप सभी को delivery में buy करने से लेकि दोस्तो sell करने की process जो है इस वीडियो में आप सभी को lab demo मिलने वाला है तो चलिए दोस्तो बिनटेम वेस्ट की हम वीडियो सुरू करेंगे उससे पहले अगर आप इस channel पर नहीं है तो channel को भी subscribe कर सकते हैं और demo account आपने grow application में अभी तक open नहीं कर रखा है तो open भी कर सकते हैं link description में आप सभी को मिल जाएगा तो चलिए वीडियो हम सुरू करते हैं तो सबसे पहले दोस्तो आपको क्या कर रहा है grow application में demo account open कर लेना है अगर दोस्तो account open आपने नहीं कर रखा है तो link description में मिल जाएगा आप असानी से account open कर सकते हैं उसके बाद play store से application को download कर लेना है यह रहा application grow ip का ठीक है इसको open करना है और दोस्तो जो भी user ID और password आपका होगा login कर लेना है डालने के बाद ठीक है उसके बाद फिर देख सकते हैं उपर में काफी सारे interface दिख रहे होंगे इधर holding वगेर आपको दिख रहा होगा ठीक है holding पर आपको click कर देना है इस पर click करेंगे तो जो भी आपने अश्टोक को buy करके रखा होगा वो यहाँ पर उपर में दिख रहा होगा यहाँ पर दोस्तो current balance दिख रहा है यहाँ पर invested आपने कितने किये हुए है वो यहाँ नीचे दिख रहा है today profit कितना हो रहा है total return यहाँ पर कितना मिल रहा है वो आपको दिख रहा होगा बागी का इधर अश्टोक वगेरा आपको यहाँ पे दिख रहा है तो सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पे क्या करते हैं कि कोई भी अश्टोक को बाई करने के लिए delivery segment में सबसे पहले आपको यहाँ profile वाले options के उपर किली कर देना है यहाँ पे इसलिए क्ली करना है क्योंकि फ्रेंट से आपके पास पाईसा रहेगा आपके bank account से यहाँ पे डालना पड़ेगा grow application पाईसा उसके बाद ही आप यहाँ पे investment कर पाएंगे यहाँ पे आपको क्ली कर देना है add money वाले options के उपर यहाँ पे जैसे किली करेंगे कितना रुपए आप add करना चाहते हैं वो यहाँ पे सबसे पहले आप add करें तो जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पे 500 रुपए add करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे add कर लेता हूँ ये रहा दोस्तो सक्सिस्फुली हमारा payment एड हो जुगा है जश्ट डन वाले options के उपर किलिक रहें दोस्तो बहुत ही असान तरीके से मैं आप सभी को explain करने वाला हूँ तो बिना अस्किप किये वीडियो को देखिएगा तभी समझ आएगा थोला सा फास्ट में इसलिए बोल रहा हूँ ताकि आपका भी समय बचे ठीक है इसलिए तो बाखी का दोस्तो इधर देख सकते है most about on grow जो ज़्यादतर दोस्तो अस्टोक को buy किया जा रहा है अभी grow application में यहाँ पर आपको नजर आ रहे है अब दोस्तो यहाँ पर मान चलिए देख सकते हैं काफी उपर यह जा चुका है ठीक है तो मैं आप से भी को दोस्तो यहाँ पर इस अस्टोक को buy करके नहीं दिखाने वाला हूँ कोई दूसरा अश्टोक में यहाँ पर लेता हूँ ठीक है तो यह अश्टोक जो यहाँ पर दिखा रहा है दोस्तो इसी अश्टोक को हम यहाँ पर buy करते हैं जैसे कि दोस्तो इसके उपर एक बार में किलिक करता हूँ इसका financial बगएरा आप नीचे आके देख सकते हैं ठीक है न्यूज बगएरा इससे regarding आपको दिख जाएगा यहाँ पर company के detail जो रहता है वो देख सकते हैं revenue में company का revenue किसी साब से बाढ़ रहा है monthly basis पर यहाँ पर quarterly दिखा रहा है yearly हम यहाँ पर कर लेते हैं ठीक है उसके बाद दोस्तों यह सब चीजें आपको यहाँ पर देखना है 2022 में 10,108 करोड रुपए था इसका total revenue अब profit के बाद करते हैं कि company को profit हो रहा है या नहीं हम यहाँ पर yearly कर लेते हैं देख सकते हैं दोस्तों यह 2019 में 1992 करोड था यहाँ पर 3935 करोड था 20 में यहाँ पर दोस्तों इतना ह है और इस हिसाब से 2022 के अगर हम income देखे तो 4984 करोड और 23 का income देखे तो 4200 यहाँ पर देख सकते हैं कि इतना है 75 करोड इंकम हुआ है company का दोस्तों यहाँ पर देखे तो overall जो income है मतलब company को profit हो रहा है network अगर आप देखें तो यहाँ पर वो भी आप देख सकते हैं यह भी ब इंवेश्ट अभी करते हैं और भी डिली यहाँ पर दिखोंड यहाँ पर देख सकते हैं उसके बाद पर दोस्तों इस company में अधेसिक अधें बपे इन्सक्चापन ओंटिंग आप 5.25 परेंगए फिर और क्योंशेंचेonyaimp पर किली करके देख सकते हैं यहाँसे शेक्टर देखना चाहते हैं यह Roberts शेक्टर ख़ते हैं अब दोस्तों हम इसी को बाई करते हैं तो हमारे TOMS है 45 शाय थो 15 रहा है यहांदी 40 protagonism यहां पर दोस्तों हम limit में या फिर market में दो तरीके से buy कर सकते हैं उपर में देखें यहां पर NAC, BAC जैनी National Stock Exchange और Bombay Stock Exchange हमारे secondary market में दो exchange आप सभी को देखने को मिलता है उपर में intraday और नीचे delivery दिखार है दो option है तो delivery में हम यहां पर buy करेंगे delivery दोस्तों मतलब एक दिन से हम जादा दिन तक यहां पर stock को hold करना चाहेंगे ठीक है तो इसी segment पर हम करते है intraday दोस्तों मतलब कि आज आज आपको buy करना है आज ही आपको sell करना है 315 से पहले ठीक है उपर पर click करेंगे इधर कुछ भी नहीं करना है यहां पर regular ही रहने देना है ठीक है GTT order के उपर में वीडियो बना चुका हूँ उस वीडियो को आप देख सकते हैं कि GTT order क्या होता है यह वाला order ठीक है GTT order ठीक है एक साल के लिए भायरीड रहता है तो आभी दोस्तों इसके उपर बात नहीं करेंगे बागी का श्टोक हम यहां पर भी बाई करते हैं जश्ट दोस्तों मैं यहां पर 5 श्टोक बाई करना चाहता हूँ ठीक है यहां पर market और जो भी आप रखना चाहते हैं तो यहां पर हम लिमिट कर देते हैं और 85.05 पर हम यह श्टोक को buy करना चाहते हैं यहां पर buy वाले options के उपर click करना थोड़ा सा आपको wait करना है यह दोस्तों आपका order section में चला जाएगा जैसे ही buy हो जाएगा तो दोस्तों यह आपका holding में दीखना सुरू हो जाएगा ठीक है तो अभी हम दोस्तों यहां पर wait करते हैं यह buy होता है या फिर नह होगा देखिए यहां पर 25 पैसा जो है profit दे रहा है पांच अश्टोक हमने यहां पर buy किया है ठीक है तो यहां से आप click करके इसका detail भी देख सकते हैं बाकि order में अगर आप जाएंगे तो यह buy हुआ इसका पूरा detail आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा ठीक है अब दोस इसको मैं sell करके दिखाता हूं यहां पर 100 कुछ percent return मिल चुका है 132 percent तो इसके उपर में किली करूंगा और sell वाले options के उपर आपको किली कर देना है उसके बाद कितना श्टोक को आप बैचना चाहते हैं तो मैं यहां पर दोस्तों 5 पर श्टोक को बैचना चाहता हूं अपना यहां पर आपको बैक करना है और forget tip in पर आपको किली करना है और बोर tip in करेंगे तो दोस्तों देख सेते हैं यहां पर tip in डालेंगे और just verify वाला options को उपर आपको किली कर देना है उसके बाद दोस्तों एक OTP को दोस्तों यहां पर just आपको फिल करना पड़ेगा ठीक है तो य यहां पर कितना में करना चाहते हैं और यहां पर से लीख कर देंगे यह दोस्तों हो चुंगा हैं मार्केट पर ही हमने सेлем कर दिया अब यहां पर दोस्तों एक और स्टोग हो चुकए है और जायेंगे यहां यह होल्डिंग में पढ़ेवे अश्टो को आप सेल कर बाएंगे तो बहुत ही असान तरीके से दोस्तों मैंने आप सभी को explain किया और ज्यादा time आपका लिया भी नहीं ठीक है तो इस बज़े से दोस्तों वीडियो को आप लाइक करें और अधिक से अधिक इस वीडियो को आपको यहां पर दिख रहा है ठीक है और बाकी का indicator बगर आप लगाना चाहते हैं यहां से super trend बगर यहां पर आप add कर सकते हैं ठीक है यहां all time देख सकते हैं दोस्तों यह पूरा यहां से जो है high pay मतलब की दिखा रहा है यहां थोड़ा सा नीचे downfall हुआ था तो आभी हमने इसी समय बाई किया है इस अश्टो को ठीक है तो उम्मीद करते हैं आज के इस वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा तो अधिक सदिक दोस्तों इस वीडियो को share करें thank for watching this video